हेलो गाइज, वल्कम एच सुनी लॉटो कार, तो आज अब सभी के सामने पेसे हुंडे ग्रैंडडर नियॉस, यह अपने सब्सक्राइब की बहतरीन से फीचर लोड़ेट हैजबक कार, आज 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 आप देखेंगे इसके मोस्ट स्टिलिंग वेरिंट यानि के स्पोर्ड जो यहाँ पर सबसे बिखने वाला रहने वाला इस कार का, प्राइड रेंज की बात की जाए, तो पांच लाग बान बेज आज से इसका एक्स रूम, यहाँ पर बेस वेरिंट श्टार हुजाता है, टॉप मोडल तो जाता है, नौलाग के आस पास, लुक्स वाइज देखे इस कार के साथ, हैड़ाम्स की बात कर लें, तो यहाँ पर प्रोजेक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे पीले वाले, इसी में यहाँ पर रहेगी इंडिगर्स की प्लेस्मेंट, नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको DRS देखने को मिलते हैं, डे टाइम रनिंग तो ग्रिल वेगर आपने देखे लिए नीचे की बात करें इस तरह इसका रहेगा पूरा फ्रेंड इंजल एंड इस अस्पास रहेगा इसकार के साथ, यहाँ पर देखेंगे इसका डूल वाइपर एंड वाशर की प्लेस्मेंट, उपर जाते हैं इसकी प्लेन रूफ और र रहते हैं, प्रफाइल यहाँ पर जुदिया गया, 175 60R 15 इसके पर देखने को मिलेंगे रेडियल के टायर्स, बाकि यह इस तरह कुछ रहेंगे, यह देख रहें ना, वील कैपी रहता है, इतना कुछ आपको ट्रेवल मिलेगा बॉड़ी एंड से स्पंसन के बीच में, बाक अब आईए आते, यहाँ पर देखेंगे इसका आउट्स न मिरर्स जो आपको देखने को मिलता है, इसी में यहाँ पर रहेगी इंडिकर्स की प्लेस्मेंट, ए पिलर वगरा भी यहाँ पर देखेंगे सेम बॉड़ी कलर, बाकि दोर हैंडल भी सेम उसी तरह यहाँ पर दे इसमें डलवाएंगे पैटोल, 37-liter fuel tank capacity आपको मिलेगी इस कार की, उपर आयते हैं तो यहाँ पर देखेंगे GI-10 की बैजिंग, यह रहेंगी ब्लाक कलर की इसकी रोफ्रिल, शाफन एंठीना, वहाँ पर देखने को मिलेगा पीछे की तरफ, रियर में आपको नॉर्मल से ड आइड़ेश्मेंट वाली streets रहेंगे बाकी remote center locking की adjustable headers जैसे एकाफसर है features जो इस segment की दूसरी कार्स में नहीं मिलेंगे, बाक प्रफाइल की तरफ आएंगे, connected यहाँ पर देखनों को मिलेंगे, हाला की यह बीच वाला पार्ट ऑन नहीं होगा, ऑन होता है इसका यह वाला पा Grand I-10 उसके बाद आई Grand I-10 Neos तो उसके आपको badging देखनों को मिल जाएगी, bumper वगरा, same body color, यहाँ पर देखेंगे, तो दो reverse parking sensors, बाकी sport वेरेंट है तो यहाँ पर आपको इसमे reverse parking camera भी देखनों को मिल जाएगा, plus logo वगरा, and a special thanks, ऐसे सुंड़े ही कानपूरोड लखनों जि exhaust pipe, यह सब आपने देख लिए, अब बात आती, इसके boot space की, मतलब भाई साब गाड़ी लेंगे, अब भाई साब उसका boot space तो चाहिए न, पिर सामान वगरा कहां पर रखेंगे, आई आपको दिखाते है, unlock करते हैं सबसे पहले इसको, यहाँ पर आपको इस car में मिलेगा, व आपको देखने को मिलता है, यहाँ पर आपको देखने को मिलता है, यही पर इसका jack tool पाना जो भी toolkit होगी, सारी चीज आपको रख्यू दिख जाएगी, इसके साथ अगर आपको थोड़ा कॉंप्रमेस करना पड़ेगा, बोरी स्पेस से क्योंकि वहाँ पर लाइगा, आपक सिल्वर हो गया, ग्रे हो गया, एक्वाटेल हो गया, ब्लू हो गया, इस तरह काफी डेर सारे color option देखने को मिल जाते हैं, इस car के साथ, डैम्शन की बात करें, अगर इस उंड़े ग्रेंड़े नियोंस की तो आपको समें मिलेगी 3815 mm की इसके यहाँ पर लेंथ, यानि के ल पूरा ग्रेफ निश में, नीचे जाएंगे पार उंड़े का कंट्रोल, इस पिकर, बाट्रोलर की प्लेस्मन यहाँ पर मिल जाएगी, इनके दोर्स में, सीट्स वगरा सारी फैब्रिक के यहाँ पर देखनों को मिलती है, आईए बैठते कार के अंदर, सो गाई सब ही आच सिक्स एरबैक्स मिलता है, इस तेंडर इस कार में, बेसी मॉडल से, हाइट अरश्मन वाली ड्रावट सीट आपको मिल जाएगी, रिमोर सेंटर लॉकिंग की यहाँ अफसर फीचर से आपर रखेगा इस तेंडर इस कार के साथ, उपर की तरफ यहाँ पर देखेंगे इसका पार्सल ट्रे, एंड तीन पॉइंट्स आपको मिलता है, सीट बेल्स के, आर्मिस्ट वगरा, यह कुछ आपको देखने को यहाँ पर नहीं मिलता है, इस वेरेंट के साथ, तो यह बात होगा इसके सेकंड रो की, आईए आप चलते हैं, आगे ड्यावर साट की तरफ, फिर बात करेंगे, इसके यहाँ पर क्या को दियाएगा, इसके डासपोर में, यहाँ पर दोर्स में, चाइड लॉक वगरा देख सकते हैं, जब आते इधर तो यह सेम इसके बादी कलर्ट दोर हैंडल, डोल ट्रिम वही पीछे की तरह डूल टोन में, दोर ओपनर, औल फॉर क्लाइं का ओप्शेन, नीचे इसका फिलीड ओपनर, यहाँ पर मैनुवल ट्रंसमिशन के अबीसी पैडल, उदर रहाएगा डेट पैडल, यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर दियाएगा स्विच, आईए लगाते इसके चाबी लिखाते, इसका प यहाँ पर मीटर, इधर जाएंगे स्पीडो मीटर 220 के यहाँ पर मार्किंग, बीच में स्क्रीन, मल्टी इंफॉर्मेशन डिस्प्ले, जिसमें आपको ड्राइव इंफॉर्मेशन वगरा मिल जाएगी, और अगर आपको इंफॉर्मेशन देखने हो, यहाँ पर दियागा लेट साइड, यह बात होगे, इसके क्लेश्टर की स्टेरिंग वील की बात की जाए, यहाँ पर देखेंगे हुंड़ी का लोगो, यहाँ पर क्रूस कंट्रोल्स, हमाइडी के कंट्रोल्स दी गए, राइट साइड, बाकि लेट हैंड पर आपको मिलते हैं, आपर टेलिफो की, तो डास्पोर्ट में सबसे पहले देखेंगे, इसका संटर कंसोल, जहाँ पर एट इन्चेस फाली आपको इसकी टच स्क्रीन मिलेगी, कनिक्टिविटी की बात की जाए, तो यहाँ पर आपको इसमें एंड्रोइड ओटो, हैपल कार्ट पर यूवस्भी औक सिसरी को ज जाता है, बाकी इधर की तरफ, यहाँ पर बारा ओड का चार्जिंग आउटलेट, इधर टाइप A, टाइप C दोनों यहाँ पर रहेंगे, USB के पोर्स, यहाँ पर इसपेस वगरा जहाँ पर मोबाइल वगरा अपना कुछ भी सामान रख सकते, यहाँ पर मैनुवल ट्रांस इधर सनवाइजर में मिलेगा, आपको टिकट होल्डर इस तरफ जाते हैं, तो यहाँ पर वैनेटी मिरर आपको देखने को मिल जाएगा, तो यह बात हो गई, यहाँ पर सुन्दी, ग्रांडेड और नियॉस के सबसे मोच सेलिंग वेरिंट स्पोर्ड की, स्पोर्ड वेरि इसकी चावी को, फिर बात करते हैं, यहाँ से खोल के आपको दिखाते हैं, इस गाड में सिर्फ आपको पैट्रोली को आप्शन मिलेगा, जिसमें आपको बाई फ्यूल सेंजी का आपकी आप्शन देखने को मिलेगा, यह निकि डीजल वगड़ा का आप्शन नहीं रहेग फिर बात करते हैं, इसके पावर फिगर के बारे में, तो अभी बात करें गर इसके पावर फिगर के तो इस 1.2 लिटर काप्पय पेट्रोल में आपको मिलने वाली है, 82BHP की पावर, एंड 113 नहम का टॉक के आपको देखने को मिल जाएगा, इसी के साथ इसमें सम्सिंग आपको मिलेगे, 19-20 केंपल तक मालिक्स इस कार के साथ, यह पर आप उसे CNG वरेंट में स्विच करेंगे, तब आपको पार फिगर थोड़ी पहले से कम देखने को मिल जाएगी, पाइनली बात आप लाट इसकी कीमत की, अगर आप इस स्पोर्ट पेट्रोल वरेंट को लें यही का आज का मारा वीडियो इस इंडे ग्रैंड एडर नियोंस पे, अगर आज का मारा वीडियो पसंद आतो फ्लीज वीडियो को लाइक जू कर दें, चैनको सस्क्राइब कर दें, मैं सुनील, फिर मिलता हूँ, आपको अगले किसी बेतरिंग से वीडियो के साथ, तब त थैंक यू, सो मच